दोस्तों यहाँ पर हम लोग उत्तर प्रदेश का एक साल का करंट अफेयर हम यहाँ पर मैपिंग के थ्रू देखने वाले हैं, वो भी एक वीडियो के अंदर ही पूरा करंट अफेयर कवर कर लेंगे। और एक करंट अफेयर है ना, ये थोड़ा सा विशेष है क्योंकि यहाँ पर हम लोग डिस्ट्रिक्ट वाइज इस तरह से करंट अफेयर पढ़ेंगे मैप के थ्रू। पूरा का पूरा यहाँ पर मैंने सभी डिस्ट्रिक्ट के अंदर लिख दिया है, वो क्यू न्यूज़ में थी। और मैंने यहाँ पर देखिए बहुत सारे कलर्स यूज किए हैं हाईलाइट करने के लिए, तो इनका भी अलग मतलब है, मैं ये भी बताऊँगा क्योंकि मैंने इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐड ऑन की हैं। और इस तरह से आप देख सकते हैं कि साइड से भी मैंने कुछ चीज़ें लिखी हैं जो यहाँ पर एक्स्ट्रा थी तो मैंने इधर लिख दी हैं, और नीचे भी मैंने कुछ इसमें ऐड ऑन किया है। देखिए अगर आप लोग भी चाहते होंगे कि ये पीडीएफ भी हमको मिल जाए, क्योंकि ये वीडियो है ना ये ऑल इन वन होने वाली है। अगर आप लोग यूपी का कोई भी एग्ज़ाम देते हैं, चाहे वो PCS का एग्ज़ाम हो या फिर वो कोई भी वनडे एग्ज़ाम हो, तो सभी के लिए ये बराबर महत्वपूर्ण है, क्योंकि 2024 में जो भी एग्ज़ाम होंगे वहाँ पर एक साल का करंट अफेयर पूछा जाता है। डिस्ट्रिक्ट वाइज मैंने पूरा कंपाइल कर दिया है और यहाँ पर सभी महत्वपूर्ण न्यूज़ को मैंने इसके अंदर डाल दिया, तो आप लोगों को भटकने की आवश्यकता नहीं होगी। और लास्ट दिन में आप इस वीडियो को देख करके चले जाइए ना, आपके डिट्टो के डिट्टो क्वेश्चन फंस जाएंगे, जो उत्तर प्रदेश से आएंगे वो सबके सब आपके इधर से हो जाएंगे। ओके, अगर एक्स्ट्रा फिर भी आपको लगता है कि पढ़ के जाना है तो भाई आप पढ़ के जा सकते हैं, कोई बात नहीं है। लेकिन यहाँ पर मैंने सब की सब महत्वपूर्ण चीज़ें इसके अंदर निचोड़ एकदम भर भर के डाल दिया है। और ये पीडीएफ आप लोग चाहते हो कि ये पीडीएफ हमको मिल जाए, तो देखिए पीडीएफ आप लोगों के लिए मिल जाएगी टेलीग्राम ग्रुप पर, फ्री ऑफ कॉस्ट। आप लोग हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं फ्री वाला, वहाँ पर मैं सेंड कर दूंगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके अलावा हमारे कुछ पेड ग्रुप भी चलते हैं, तो आप लोग उनको भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आप लोगों के लिए बहुत सारे पीडीएफ और बहुत सारे प्रोग्राम चलते रहते हैं। इसके अलावा देखिए 2025 अगर आप लोग PCS का पेपर टारगेट कर रहे हैं, UP PCS का पेपर टारगेट कर रहे हैं, तो आप लोग हमारा एक पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जो मेंटरशिप प्रोग्राम होगा, जहां पर आप लोगों के लिए गाइडेंस दिया जाएगा। जैसे आप लोगों ने कोचिंग की होगी या फिर आप लोग जब पेपर देते हैं तो आप लोगों ने भी देखा होगा कि पूरे साल तक कंसिस्टेंसी नहीं बनी रहती है। तो मेंटरशिप प्रोग्राम में आपको डेली टास्क मिलेगा, इसके अलावा आपका डेली वहाँ पर कुछ क्वेश्चन दिए जाएंगे, इसके अलावा मंथली वहाँ पर टेस्ट होगा, फुल टेस्ट हुआ करेंगे, और साथ में वीकली टेस्ट भी कुछ हम लोग रखते हैं। ओके, और वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें जैसे जो आपके डाउट होते हैं वो डाउट क्लियर किए जाते हैं, इंपॉर्टेंट मैगजीन, नोट्स सब कुछ हम प्रोवाइड कराएंगे। और एक जुलाई से एक जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा 2025 के लिए। ओके, तो एक इस ग्रुप को आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। वैसे इसका प्राइस है चार सौ निन्यानवे, लेकिन स्टार्टिंग के मेंबर के लिए यहाँ पर दो सौ रुपये का कूपन कोड हम दे रहे हैं, तो कूपन कोड आप you, use करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपये में आप मेंटरशिप प्रोग्राम PCS वाला ज्वाइन कर सकते हैं। आईएएस वाला भी हम लोगों का चलता है, वो भी आप लोग देख सकते हैं। ओके, चलिए अब हम लोग आते हैं सबसे पहले अपने टॉपिक के ऊपर। ओके, देखिए बहुत सारी बातें हो गई हैं, तो अब हम लोग डायरेक्ट बात करते हैं यहाँ पर। तो देखिए जैसे यहाँ पर आप लोगों के लिए इस मैप में डिफरेंट डिफरेंट कलर कलर से बहुत सारी चीज़ें मैंने हाईलाइट की हैं। इसका मतलब भी समझ लीजिए जैसे देखिए उत्तर प्रदेश है तो इस उत्तर प्रदेश में को बहुत सारे मंडल और डिस्ट्रिक्ट्स में डिवाइड किया गया है। अब देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे एक मैंने यहाँ पर सेम कलर से इसको हाईलाइट किया, यानी कि ये क्या है, पूरा का पूरा क्या हो गया, एक मंडल हो गया। अब इस मंडल में तीन जिले आते हैं, मतलब तीन डिस्ट्रिक्ट आते हैं, तो मैंने देखिए इस तरह से कर दिया। अब देखिए इस मंडल का कोई नाम भी तो होगा, तो आप देखिए सहारनपुर के नीचे मैंने यहाँ पर दो लाइन खींच दी, यानी कि इस मंडल का नाम क्या है, सहारनपुर है। तो देखिए अब देखिए मुजफ्फरनगर के नीचे आप देखेंगे तो आपको लाइन नहीं देखने को मिलेगी, ना ही आप शामली के नीचे देखिए, शामली के नीचे भी आपको इस तरह से लाइन नहीं देखने को मिल रही है, सिर्फ सहारनपुर के नीचे। इसी तरह से आप कोई भी आप देख सकते हैं, इधर आप ये मुरादाबाद वाला जो मंडल है वो देख लीजिए, एक पूरा क्या हो गया, मंडल हो गया। इसी तरह से आप इधर देख सकते हैं बरेली मंडल, तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि सेम कलर से है और बरेली के नीचे इस तरह से हाईलाइट है। तो आप इस तरह से चीज़ें भी रिवाइज कर सकते हैं और हम लोग मंडल वाइज ही देखेंगे तो आप लोगों को याद करने में आसानी होगी। तो सबसे पहले हम लोग क्रम से चलेंगे, तो उत्तर में हम लोग आते हैं तो सबसे पहले सहारनपुर पड़ जाता है। तो सबसे पहले हम सहारनपुर के बारे में देखते हैं जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब देखिए जब मैं जिस भी ज़िले के बारे में पढ़ाऊँ ना, तो आप लोग यूपी स्पेशल जो विशेष है ना उसको रिवाइज़ कर लीजिएगा। जैसे देखिए अगर मैं सहारनपुर पढ़ा रहा हूँ तो आपने कुछ चीज़ें इसके बारे में पढ़ी होंगी कि भाई ये सबसे ज़्यादा उत्तर में पड़ता है और इसकी जो सीमाएँ हैं वो किस किस राज्य से ये साझा करता है, साथ में कौन कौन से ज़िलों से सीमा साझा करता है, या फिर कौन सी उस ज़िले के अंदर से कौन सी नदी है, बांध है बनाया गया है, या फिर कोई भी महत्वपूर्ण चीज़ हो सकती है, जैसे वहाँ पर कोई खनन कार्य किया जाता हो या फिर किसी चीज़ के लिए वो स्पेशली प्रसिद्ध हो। तो ये चीज़ें आप लोग याद कर लीजिए। मैं ये सारी चीज़ें बताऊंगा तो यूपी स्पेशल क्लास हो जाएगी और ये क्लास बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो मैं करंट अफेयर की क्लास को बहुत छोटी रखना चाहता हूँ, क्योंकि आप लोग यूपी स्पेशल को तो पहले से घोल करके पी करके रखे होंगे। तो मैं यहाँ पर करंट अफेयर पढ़ाने वाला हूँ 2024 के लिए। ओके, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहले सहारनपुर के बारे में। देखिए सहारनपुर इस बार के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि सहारनपुर में यहाँ पर एक केंद्र की स्थापना की गई। भाई कौन सा केंद्र है? तो एक केंद्र है दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र है, तो इसकी स्थापना की गई है। देखिए दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र है ना, ये देश का पहला केंद्र है, यानी कि जो उत्कृष्टता केंद्र, दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र है, ये देश का पहला केंद्र है जो सहारनपुर में स्थापित किया गया है। यानी कि पूरे देश में अभी तक ऐसा कोई केंद्र स्थापित नहीं था, तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। देखिए इस केंद्र में क्या किया जाएगा, इस केंद्र में 5G, आप लोग टिकटॉक चलाने के लिए, नोरा फतेही को एचडी में देखने के लिए 5G recharge कराते होंगे। अब इस 5G है, हम इसका कैसे और ज़्यादा उपयोग कर सकते हैं, कैसे हम इसकी पूरे पोटेंशियल का उपयोग कर सकते हैं, तो इसे एआई से हमें कनेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि आज देखिए एआई का ज़माना है, तो आर्टिफिशियल से जोड़ने के लिए हमें रिसर्च करना पड़ेगा। तो हम 5G को एआई से कैसे जोड़ें, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, रिसर्च करना पड़ेगा, शोध करना पड़ेगा। इसी तरह से हम भाई 5G से अभी भी हम क्या कर पा रहे हैं, 4K में भाई नोरा फतेही को नहीं देख पा रहे हैं, और ज़्यादा अल्ट्रा एचडी में देख रहे हैं भाई। अब देखिए यहाँ पर 6G को लॉन्च किया जाएगा फिर, तो देखिए 6G है, उस पर भी हमको आर एन डी करना पड़ेगा, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना पड़ेगा। तो इसी के लिए हमने क्या किया है, इस केंद्र की स्थापना की है। देखिए ये केंद्र कहाँ स्थापित किया गया, आप लोग देख सकते हैं कि सहारनपुर में स्थापित किया गया। लेकिन सहारनपुर में कहाँ पर, तो सहारनपुर में आईआईटी परिसर है, मतलब आईआईटी जो आप लोगों के लिए विद्यालय देखने को मिलेगा, तो आईआईटी रुड़की परिसर में ही इसे स्थापित किया गया है। तो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखिए सहारनपुर मंडल में और तो कोई यहाँ पर जिला न्यूज़ में नहीं है, तो खुश हो जाइएगा, चलो इनको और नहीं पढ़ना पड़ेगा। अब देखिए बागपत, बागपत भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है इस बार के एग्ज़ाम के लिए। अगर हम देखिए बागपत की बात करें तो इसके एक प्रोडक्ट के लिए जीआई टैग मिला है। बागपत में होम फर्निशिंग का काम बहुत ज़्यादा किया जाता है, तो इसके लिए अब जी जीआई टैग मिल गया। ना केवल बागपत उत्तर प्रदेश के, बल्कि उत्तर प्रदेश के टोटल चार उत्पादों के लिए जीआई टैग और मिल गया है, यानी कि चार नए उत्पादों के लिए जीआई टैग मिल गया। वैसे देखिए अगर हम बात करें कि उत्तर प्रदेश के तो वैसे बहुत सारे प्रोडक्ट को जीआई टैग मिला हुआ है, लेकिन अगर पूछा जाए भारत में सबसे ज़्यादा जीआई टैग किसको मिले हुए हैं, उत्तर प्रदेश को। नहीं भाई, ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, यानी कि PCS वाला आपकी क्या ले रहा है, फिरकी ले रहा है। तो ध्यान रखना है कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा जीआई टैग किसको मिले हुए हैं, तमिलनाडु, तमिलनाडु को मिले हुए हैं। और सेकेंड नंबर पर क्या है भाई, उत्तर प्रदेश सेकेंड नंबर पर है, ध्यान रखना है। अब देखिए हम लोग देख लेते हैं, जैसे देखिए चार किस किस को मिले, तो एक तो अभी हम लोग देखें बागपत होम फर्निशिंग के लिए और जीआई टैग मिला हुआ है। अमरोहा है ढोलक के लिए जीआई टैग मिल गया है। ढोलक क्या होता है भाई, जब आप लोगों की शादी हो जाएगी तो बीबी आप लोगों का भी खूब अच्छे से ढोलक बजाया करेगी, तब आपको समझ में आएगा कि ढोलक क्या होता है। इसी तरह से कालपी है, तो कालपी में हस्तनिर्मित जो कागज होता है इसके लिए जीआई टैग मिल गया है। देखिए काफ़ी समय से वहाँ पर हाथों के द्वारा, मतलब जो हाथ का उपयोग करके हस्तनिर्मित कागज़ का उत्पादन किया जा रहा है, यानी कि इसमें बड़ी-बड़ी जो मशीनें हैं उनका उपयोग नहीं किया जाता है, पारंपरिक रूप से यहाँ पर कागज़ का उत्पादन किया जाता है। साथ में बाराबंकी है, वहाँ पर हैंडलूम के माध्यम से वस्त्र का उत्पादन किया जाता है। ये हैंडलूम क्या होता है, मतलब हाथ से चलने वाला एक तरह का उपकरण होता है जिससे हम सूती वस्त्र बनाते हैं या फिर अन्य प्रकार के कपड़े भी बना सकते हैं। वैसे सामान्यतः इससे सूती कपड़े ही बनाए जाते हैं। तो बाराबंकी इसके लिए भी जीआई टैग मिल गया। ध्यान रखिएगा ये चारों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के लिए। एक और ध्यान रखना है आपके आप लोगों के लिए, देखिए हिमाचल प्रदेश है ना, तो हिमाचल प्रदेश में एक चाय है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस है, कांगड़ा चाय। एक कांगड़ा चाय है ना, इसकी डिमांड राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों स्तरों पर इसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड रहती है। एकदम कड़कती भड़कती चाय बनती है, इससे एकदम मज़ा आ जाता है। कहाँ, हिमाचल प्रदेश में ये देखने को मिलेगा। अब देखिए इसको जीआई टैग तो भारत सरकार ने तो भाई 2005 में ही दे दिया था। जब 2005 में इसको जीआई टैग दे दिया गया था तो अभी हम क्यों पढ़ रहे हैं भाई, क्यों आरजी सर हमारा माथा पका रहे हैं? तो देखिए आरजी सर माथा नहीं पका रहे हैं, क्योंकि देखिए उत्तर जो भारत सरकार है ना, तो भारत सरकार ने तो पहले ही इसको जीआई टैग दे दिया था। अब यूरोपीय आयोग ने भी इसको भौगोलिक संकेतक दे दिया है। संरक्षित भौगोलिक संकेतक किसने दे दिया है? यूरोपीय आयोग ने दे दिया। अप्रैल 2023 में दिया गया था, तो इस वजह से न्यूज़ में आ गया। तो अब पहले तो भारत सरकार ने तो पहले ही दे दिया, अब है यूरोपीय आयोग ने भी इसको जीआई टैग दे दिया है, तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे गाजियाबाद के बारे में देख लेते हैं। देखिए इसी मंडल के अंदर, मेरठ मंडल के अंदर ये सारे आते हैं, तो इसमें एक बस जाता है गाजियाबाद। तो गाजियाबाद के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पर भारत ड्रोन शक्ति का आयोजन किया गया। देखिए ड्रोन शक्ति का आयोजन भारत में कई जगह पर किया जा चुका है, लेकिन ये भाई गाजियाबाद वाला क्यों महत्वपूर्ण है? देखिए गाजियाबाद वाला महत्वपूर्ण है क्योंकि इसे 25 से 26 सितंबर 2023 को आयोजित किया गया था, लेकिन इसकी विशेषता ये है कि इसे वायुसेना स्टेशन में आयोजित किया गया, यानी कि अभी तक ऐसी ड्रोन शक्ति जो आयोजित की गई है जितनी वो किसी भी स्टेशन के अंदर, मतलब वायु स्टेशन के अंदर, वायुसेना स्टेशन के अंदर अभी तक आयोजित नहीं की गई। ये इस प्रकार की फर्स्ट थी, प्रथम थी देश की जो वायुसेना स्टेशन के अंदर इस प्रकार की शक्ति का प्रदर्शन किया गया हो। ओके, तो ये <clears throat> काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो गाजियाबाद में कहाँ पर ये वायुसेना स्टेशन है? तो हिंडन वायुसेना स्टेशन है। ओके, तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रख लेना है। <clears throat> देखिए रात का वक्त है और बारिश वारिश हो रही है और हम थोड़ा सा भीग भीग गए थे तो गला थोड़ा सा बैठा हुआ है, हो सकता है आप लोगों के लिए थोड़ी सी आवाज़ ठीक ना आ रही हो, तो थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा और क्लास को लाइक कर दीजिएगा। देखिए कितनी महत्वपूर्ण क्लासेस आप लोगों को करा रहे हैं। देखिए नोएडा भी महत्वपूर्ण है। देखिए नोएडा में यहाँ पर वेदवन पार्क की स्थापना की गई है। वेदवन पार्क है, इसकी जो थीम है वैदिक थीम वाले पार्क की स्थापना की गई है। इसमें क्या है, जैसे हमारे जो बहुत सारे जो हमारे ग्रंथ हैं और साथ में उपनिषद हैं, बहुत सारे हमारे जो भी स्क्रिप्ट्स हैं उनको यहाँ पर एक तरह से संरक्षित रखा जाएगा, तो उसी के लिए पार्क की स्थापना की गई है और ये सीएम द्वारा यानी कि योगी जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। अच्छा, यूपी का प्रथम इंटरनेशनल ट्रेड शो है वो 2023 में आयोजित किया गया। उत्तर प्रदेश का पहला इंटरनेशनल ट्रेड शो ये है, तो इस वजह से महत्वपूर्ण हो जाता है। अच्छा, इसे किसके सहयोग से आयोजित किया गया है? तो इंडिया एक्सपोजिशन मार्ट लिमिटेड है और ग्रेटर नोएडा है, इन दोनों के सहयोग से इसको आयोजित किया गया है, तो इस वजह से थोड़ा सा महत्वपूर्ण है, ध्यान रख सकते हैं आप लोग। हम लोग आगे बढ़ते हैं, मथुरा इस बार के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए मथुरा में एक सैन्य स्कूल की स्थापना की गई। भाई देखिए सैन्य स्कूल की तो बहुत सारी स्थापना की गई है, लेकिन ये क्यों महत्वपूर्ण है? ये इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि मैंने देखिए यहाँ पर लिखा नहीं है, वैसे इसके नाम से ही आप समझ जाएंगे। देखिए इसका नाम है संविदा गुरुकुलम बालिका सैन्य स्कूल, यानी कि ये क्या है, बालिक बालिकाओं पर ही आधारित है। मतलब यहाँ पर लड़कियाँ यानी कि गर्ल्स ही सिर्फ यहाँ पर पढ़ेंगी, तो गर्ल्स के लिए स्पेशली ये खोला गया है। और ये ना केवल उत्तर प्रदेश बल्कि देश का ऐसा देश का ऐसा सैन्य स्कूल है भाई जो सिर्फ और सिर्फ गर्ल्स के लिए ओपन किया गया है। इसका नाम ध्यान रखना है। कहाँ खोला गया है? मथुरा में। मथुरा में कहाँ पर? तो मथुरा में वृंदावन के अंदर इसको ओपन किया गया है। राजनाथ सिंह ने इस, इस इसका उद्घाटन किया था, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। और एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि देश का पहला जो सैनिक स्कूल है वो भी उत्तर प्रदेश में ही खोला गया था, मतलब लखनऊ के अंदर खोला गया था। तो आप लोग इसको भी याद रख सकते हैं। तो इसके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये महिलाओं के लिए स्पेशली सैनिक स्कूल खोला गया है। कहाँ? मथुरा में। मथुरा में कहाँ? वृंदावन में। आप लोग देखिएगा, इस वीडियो को देखते देखते ही आप उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर याद कर लेंगे। हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगरा देखते हैं। अब देखिए जो आगरा है ना, यहाँ पर एक आ, एक अंतर्राष्ट्रीय आलू अनुसंधान केंद्र शाखा खोलने की बात की जा रही है और इसके लिए प्रस्ताव मंत्रिमंडल ने इसका प्रस्ताव है उसको भी मंजूरी दे दी है कि हाँ इस प्रकार का जो केंद्र है वो यहाँ पर खोला जाएगा। तो अब आगे इसमें अभी परियोजना स्टार्ट होगी तो अभी स्टार्ट होगा। ओके, तो ये चीज़ देखने को मिलेगी। तो देखिए हम लोग देखिए ये पूरा क्या है, एक मंडल है, ये आगरा मंडल के अंतर्गत आता है। तो इसमें मथुरा और आगरा दो महत्वपूर्ण न्यूज़ थी। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आगे। <clears throat> देखिए अब इधर हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं, ये ललितपुर के बारे में देख लेते हैं। ललितपुर अंदर एकदम ये क्या है, एकदम डॉन टाइप का है भाई, भौकाली मचा दिया। ये कहाँ है, एकदम मध्य प्रदेश के अंदर घुसा हुआ है भाई। उत्तर प्रदेश आप लोग मैप में देखिएगा तो एकदम क्या है भाई, एकदम ऐसे इधर उधर क्या है, पूरा का पूरा मध्य प्रदेश और बीच में क्या है, ये उत्तर प्रदेश का एरिया देखने को मिलेगा और एक सकरे भाग से जुड़ा हुआ है सिर्फ। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि ये क्या है, ललितपुर। अब ललितपुर क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पर एक फार्मा पार्क स्थापित किया जा रहा है। ओके, ये जो फार्मा पार्क है ना, ये उत्तर उत्तर प्रदेश का नहीं, लेकिन ये जो बुंदेलखंड रीजन है ना, इस बुंदेलखंड रीजन में पहला पार्क है। बुंदेलखंड रीजन में ये पहला पार्क है। तो इस प्रकार का ओके फार्मा पार्क जो स्थापित किया जा रहा है। देखिए बुंदेलखंड की एक और हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए जो बुंदेलखंड रीजन है ना, यहाँ पर बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे है, उसको बनाने की बात की जा रही है यहाँ पर। और जो ये बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे बनाया जाएगा ये पीपीपी मॉडल पर आधारित होगा। आखिर इसमें नया क्या है? इसमें नया है कि जो उत्तर प्रदेश का पहला सोलर एक्सप्रेस वे होगा, यानी कि एक्सप्रेस वे में जो विद्युत का यूज किया जाएगा, विद्युत ऊर्जा का जो उपयोग होगा, वो सब की सब कहाँ से आएगी? सौर पैनल के माध्यम से उसका उत्पादन किया जाएगा। और कितना, लगभग में 550 मेगावाट सौर ऊर्जा है वो उत्पादित की जाएगी इसके माध्यम से। <clears throat> तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आगे बांदा के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए बांदा है, बांदा बहुत महत्वपूर्ण है, very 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 important लगा लीजिए आप लोग एग्जाम के लिए। देखिए बांदा में कालिंजर महोत्सव है वो योगी जी के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया, 17 फरवरी 2023 को इसको स्टार्ट किया गया। एक कालिंजर महोत्सव इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि योगी जी ने भाई अब ये घोषणा कर दी है कि कालिंजर महोत्सव को राजकीय महोत्सव का दर्जा दिया जाएगा। क्या? राजकीय महोत्सव का दर्जा दिया जाएगा, यानी कि मान्यता दी जाएगी, योगी जी ने बोल दी है भाई। तो इस वजह से क्या हो गया भाई, एक राजकीय महोत्सव हो गया। तो कालिंजर महोत्सव बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कहाँ आयोजित किया गया? बांदा में आयोजित किया गया। किसके द्वारा स्टार्ट किया गया? योगी जी के द्वारा स्टार्ट किया गया। कब किया गया? 17 फरवरी को किया गया। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रख सकते हैं। ओके, तो देखिए ये क्या हो गया, एक पूरा मंडल हो गया जो चित्रकूट मंडल के अंतर्गत आता है। और यहाँ पर और तो कोई न्यूज़ नहीं है इधर। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में। तो अब देखिए थोड़ा सा ऊपर के देख लेते हैं कि इधर बरेली वाला मंडल देख लेते हैं। देखिए बरेली मंडल भी इस बार के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि बरेली मंडल एक तो ये उत्तर प्रदेश का पहला ऐसा जिला है बरेली जहाँ पर विद्यालयों के अंदर स्मार्ट क्लासेस प्रारंभ की गई थी। जहाँ पर स्मार्ट क्लासेस सबसे पहले प्रारंभ की गई थी वो कौन सा जिला है? बरेली जिला आपको देखने को मिलेगा। और बरेली में ही अब यहाँ पर बोला गया है कि नॉर्थ कॉरिडोर बनाया जाएगा। नॉर्थ नॉर्थ कॉरिडोर जैसे देखिए अयोध्या को कॉरिडोर बनाया गया है, इसी तरह से नॉर्थ कॉरिडोर बनाया जाएगा। जैसे वहाँ पर विभिन्न सांस्कृतिक स्थलों को आपस में जोड़ा गया है, इधर भी नॉर्थ में भी अब क्या है उत्तर प्रदेश के विभिन्न मंदिरों को यानी कि जो सांस्कृतिक जगह है उनको आपस में कनेक्ट करने के लिए कॉरिडोर बनाया जा रहा है, यानी कि विभिन्न मंदिरों को जोड़ेगा। जैसे ये मंदिर याद नहीं रखने हैं फिर भी आप लोग देख सकते हैं, जैसे कि अलखनाथ हो गया, मणिनाथ हो गया, तपेश्वर नाथ हो गया और धोपेश्वर नाथ हो गया, पशुपति हो गया और वनखंडी नाथ हो गया। ये विभिन्न प्रकार के इस प्रकार के जो आ, हमारे सांस्कृतिक स्थल हैं उनको आपस में जोड़ने का कार्य एक कॉरिडोर करेगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब देखिए पूरा मंडल है, इसमें और कोई तो न्यूज़ में नहीं है। और अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं यहाँ पर थोड़ा सा हरदोई के बारे में भी देख लेते हैं, लगे हाथ को इधर हमको मिल गया तो। देखिए अगर हम हरदोई की बात करें तो हरदोई इस बार के लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पर एशिया की सबसे बड़ी, ना केवल भारत की, ना केवल यूपी की, ना केवल भारत की, बल्कि एशिया की सबसे बड़ी सबसे बड़ी यहाँ पर मल्टी प्रोडक्ट पेंट फैक्ट्री स्थापित की गई है। किसके द्वारा? बर्जर समूह के द्वारा स्थापित की गई है। इसका उद्घाटन योगी जी ने 5 मार्च को इसका उद्घाटन कर दिया है। हरदोई में कहाँ पर? संडीला के अंदर स्थापित की गई। देखिए इस तरह से पढ़ा जाता है, मैप के थ्रू पढ़ने में बड़ा ही मज़ा आता है, चीज़ें आसानी से याद हो जाती हैं। अब हम लोग देख लेते हैं कि इसमें इस इस मंडल में इस मंडल में बहुत सारे ज़िले आते हैं, तो इन सभी ज़िलों को हम एक साथ कवर करेंगे। तो देखिए आप लोगों के लिए हरदोई के बाद इधर उन्नाव देखने को मिलेगा। देखिए उन्नाव है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है इस बार के लिए। मैंने कहा देखिए सभी महत्वपूर्ण न्यूज़ मैंने इसमें इंक्लूड कर दी हैं। करंट अफेयर तो बहुत सारा होता है, आप कितना पढ़ेंगे। ओके, देखिए आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा सीएम ने, यानी कि मुख्यमंत्री जी ने यहाँ पर एक प्रतिमा का अनावरण किया है, जो अश्वरोही एक प्रतिमा है, मतलब घोड़े पे बैठे हुए आपको देखने को मिलेगा। लेकिन ये किसकी है, ये किसकी मूर्ति है? ये है राजा राम राव बख्श सिंह की है। ये कौन थे? एक फ्रीडम फाइटर थे, मतलब स्वतंत्रता सेनानी थी। इनकी घोड़े पे बैठी हुई एक मूर्ति बनाई गई है, काफ़ी महत्वपूर्ण है तो ध्यान रखिएगा। ओके, कहाँ बनाई गई है? उन्नाव में बनाई गई है। और इसका अनावरण किसने किया है? योगी जी ने इसका अनावरण किया है। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं भाई लखनऊ की। लखनऊ क्या है? प्रदेश की राजधानी। हम लोग इसकी बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर नंबर एक, एक नौसेना सौर संग्रहालय है, उसका कार्य स्टार्ट कर दिया गया है। तो देखिए जो नौसेना सौर संग्रहालय वो बनाया जा रहा है कहाँ पर? तो आदि गंगा गोमती नदी के तट पर इसको बनाया जा रहा है। जो आदि गंगा गोमती नदी के तट पर इसको बनाया जा रहा है, ध्यान रखिएगा। और साथ में ये आईएनएस गोमती का ही एक हिस्सा है, एक पार्ट के रूप में इसको विकसित किया जा रहा है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में ही सामर्थ अभियान भी स्टार्ट किया गया है। सामर्थ अभियान स्टार्ट किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है, ध्यान रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है सामर्थ अभियान। इसके माध्यम से लगभग में पचास हजार जो ग्राम पंचायतें हैं इनमें डिजिटल लेन देन को बढ़ावा दिया जाएगा। इसका उद्देश्य क्या है कि लगभग जो पचास पचास हज़ार के करीब में ग्राम पंचायतें हैं वहाँ पर डिजिटल लेन देन को बढ़ावा दिया जाएगा कि भाई अब हर कोई है, रमुआ भी क्या करेगा भाई, अब यूपीआई का उपयोग करेगा, मतलब डिजिटल लेन देन किसी भी माध्यम से करेगा। इसके अलावा गांडीव फिफ्थ अभ्यास आयोजित किया गया है। देखिए क्या है, जैसे आप देख रहे हैं कि आतंकवादी गतिविधियां विभिन्न प्रकार की होती हैं, तो इन जो आतंकवादी गतिविधियां हैं ना, तो आतंकवादी गतिविधियों से निपटने के लिए यहाँ पर एनएसजी कमांडो और साथ में UP Police है, ये मिल करके ये अभ्यास यानी कि एक्सरसाइज कर रही हैं। और ये कहाँ पर आयोजित की जा रही है? लखनऊ के अंदर जो पुलिस मुख्यालय है वहाँ पर यह आयोजित की जा रही है। 14 सितंबर 2023 को ये स्टार्ट की गई थी। इसके अलावा यहाँ पर उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय जलवायु सम्मेलन है वो भी आयोजित किया गया था, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। इसके अलावा देखिए जैसे बहुत सारे यूपी के लोग हैं जो आ, मैप में नहीं लोकेट किए जा सकते थे, लेकिन वहाँ पर कुछ लोगों के लिए खेल पुरस्कार या फिर आ, बहुत लोगों को अलग-अलग प्रकार के जो पुरस्कार हैं उनसे सम्मानित किया गया है और कुछ ऐसी योजनाएं स्टार्ट की गई हैं, वो मैं आप लोगों के लिए इसमें ऐड कर दूंगा नीचे पेज में, वो आप लोग खुद से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि उसमें सिर्फ आपको रट्टा मारना है और कुछ नहीं करना है कि किसको कौन सा आ, कौन से खेल के लिए या फिर किस चीज़ के लिए किसको पुरस्कार मिला है, वो आप लोग खुद से देख लीजिएगा। मैं उसमें डाल दूंगा। बस वो कब देखना है, अभी पढ़ेंगे आप भूल जाएंगे, अभी एक बार सरसरी निगाहों से सिर्फ पढ़ लेना है। पेपर के तीन दिन पहले आप लोगों के लिए वो पढ़ के ज़रूर ही जाना है, चाहे उसको आप कितनी बार भी पढ़ लें, लेकिन लास्ट के जब दो से तीन दिन का समय बचे ना, उसको ज़रूर पढ़ के जाइएगा, तभी आपका क्वेश्चन सही हो पाएगा। अगर आप सोचें मैं एक महीने पहले ही तो पढ़ के रखा हूँ और फिर आपने बीच में रिवाइज नहीं किया तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं ना जो हमें एंड टाइम पर पढ़ के जानी होती हैं। चलिए हम लोग थोड़ा सा नीचे आते हैं, अब देख लेते हैं यहाँ पर चित्रकूट के बारे में। तो चित्रकूट मंडल के बारे में तो हम पहले ही देख चुके थे। अब हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं, नीचे आ जाते हैं इधर सोनभद्र के इधर हम लोग देख लेते हैं जो मिर्ज़ापुर मंडल है। तो यहाँ पर एक भदोही देखने को मिलेगा। देखिए भदोही में पैंतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय कालीन मेला है वो स्टार्ट किया गया है, नौ अक्टूबर को इसको स्टार्ट किया गया था। ये कालीन के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध देखने को मिलेगा। तो देखिए ये भी आपका मंडल क्या हो गया, पूरा का पूरा कंप्लीट हो गया। अब देखिए यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं प्रयागराज की बात कर लेते हैं। देखिए प्रयागराज प्रयागराज मंडल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आठ अक्टूबर को वायुसेना दिवस परेड है वो आयोजित की गई थी और साथ में वायु प्रदर्शन भी किया गया था। जैसे आप लोग संगम तट पर आप लोगों ने देखा भी होगा कि यहाँ पर जो प्लेन ब्लेन है वो उड़ाए गए थे और बहुत सारी उन्होंने ऐसे करतब करके दिखाई दे। तो इसका आयोजन किया गया था कहाँ, तो प्रयागराज में इसका आयोजन किया गया था, लखनऊ में नहीं। कुछ आप लोग कंफ्यूज हो सकते हैं तो ध्यान रखिएगा। साथ में देखिए कौशाम्बी है, ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है इस बार के लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। कौशाम्बी है, कौशाम्बी के अंदर बुद्ध की प्रतिमा, भगवान बुद्ध की प्रतिमा है वो यहाँ पर स्थापित की गई है, 51 फीट की स्थापित की गई है। तो ये आपको ध्यान रखना है, कौशाम्बी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है कि यहाँ पर भगवान बुद्ध की प्रतिमा है वो स्थापित की गई है। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, देखते हैं यहाँ पर फैज़ाबाद के बारे में देख लेते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ पर बहुत सारी आपको न्यूज़ देखने को मिलेंगी। सबसे पहले देखिए हम लोग यहाँ पर अमेठी के बारे में अमेठी के बारे में देख लेते हैं। देखिए अगर हम लोग अमेठी की बात करें तो अमेठी में यहाँ पर क्लासनिकोव ए के दो सौ तीन असॉल्ट राइफल है वो बनाई जा रही है। देखिए जो ये असॉल्ट राइफल है जैसे ए के फोर्टी सेवन है ना, उसी का अपडेटेड वर्जन आप समझ सकते हैं। ओके, एक क्लासनिकोव ए के दो सौ तीन देखने को मिलेगी, मतलब ए के फोर्टी सेवन का ही एक तरह से क्या है अपग्रेडेड वर्जन है। इसका उत्पादन है वो भारत में किया जा रहा है और भारत और रूस दोनों संयुक्त रूप से मिलकर के इसका निर्माण कर रहे हैं। और कहाँ पर, तो अमेठी के अंदर ही कोरबा आयुध फैक्ट्री है, मतलब यहाँ पर हथियार वथियार बनाए जाते हैं, इसी के अंदर इसको विकसित किया जा रहा है। और यहाँ पर इंडो एशियन राइफल प्राइवेट लिमिटेड है, वो कंपनी बना रही है इस राइफल के लिए। तो ये भी आप लोग कंपनी का नाम भी याद रख सकते हैं और ये भी न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए। अब देखिए हम लोग अगर बात करें, देखिए जो फैज़ाबाद है इसी के लिए अयोध्या भी बोला जाता है, तो कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अब देखिए हम लोग देख लेते हैं अयोध्या के बारे में देख लेते हैं, फैज़ाबाद के बारे में देख लेते हैं इस मंडल के अंदर, जो कि इस एग्ज़ाम के लिए एक क्वेश्चन केवल और केवल फैज़ाबाद से निश्चित तौर पर आना है आप लोगों का। तो चलिए हम लोग बात करते हैं फैज़ाबाद, और एक क्वेश्चन, एक से दो क्वेश्चन बनारस से ले लीजिएगा, कतई निश्चित तौर पे फ्री फ्री के मार्क्स हैं। अब ध्यान से आप लोग इनको देख लीजिएगा। अगर हम बात करें फैज़ाबाद की बात करें तो फैज़ाबाद के अंदर यहाँ पर अयोध्या में जो प्रधानमंत्री हैं हमारे मोदी जी हैं, उनका यहाँ पर यात्रा हुई थी, तो उन्होंने बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर स्टार्ट की हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर अयोध्या धाम जंक्शन है, उसका भी शिलान्यास किया गया है, और इंडिया की फर्स्ट, भारत की जो प्रथम अमृत भारत ट्रेन है वो स्टार्ट की गई है। देखिए जो अमृत भारत ट्रेन है ये दरभंगा अयोध्या आनंद विहार ट्रेन है, इसको स्टार्ट किया गया है। ये भारत की पहली अमृत भारत ट्रेन है, ध्यान रखना है। और अयोध्या धाम जंक्शन है उसका भी उद्घाटन किया गया है। साथ में देखिए यहाँ पर और भी चीज़ों का उद्घाटन किया गया है, जैसे आप देख सकते हैं कि महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ये अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, उसको भी यहाँ पर उसका भी उद्घाटन किया गया है। और साथ में चार सड़कें हैं, उनका भी उद्घाटन एक तरह से किया गया है, जो राम पंथ, भक्ति पंथ, धर्म पंथ, श्री राम जन्मभूमि पंथ के नाम से जानी जाती हैं। तो ये चार सड़कें कहाँ हैं? अयोध्या के अंदर देखने को मिलेंगी, इनका भी उद्घाटन किया गया है। और अयोध्या के अंदर ही योगी जी ने यहाँ पर मिशन महिला सारथी है वो स्टार्ट की है। देखिए मिशन महिला सारथी है ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखिए यहाँ पर मिशन महिला सारथी के अंतर्गत जो यहाँ पर बसें चलाई जा रही हैं, तो जो बी एस सिक्स बसें हैं वो स्टार्ट की गई हैं, लगभग में फिफ्टी वन बसें, इक्यावन बसें स्टार्ट की गई हैं। इनकी खासियत क्या है भाई? इनकी खासियत है कि इन बसों को चलाएगा भी जो जो बसें हैं इनको महिलाएं ही चलाएंगी, और महिलाएं हैं वही इसको जो मैनेजमेंट का इसका काम होता है, जैसे कंडक्टर है वो भी महिलाएं होंगी, ड्राइवर है वो भी महिलाएं होंगी। ओके, चालक परिचालक दोनों क्या होंगी? फीमेल होंगी। तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, आप लोग इसको ध्यान रखिएगा। तो मिसल जो मिशन महिला सारथी है वो इस बार के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। और यहाँ पर ही अयोध्या में बयालीसवां रामायण मेला है वो आयोजित किया गया है, मतलब स्टार्ट किया गया है, ए, मतलब आयोजित किया गया है चौदह से चौदह से 19 दिसंबर 2023 के बीच में इसको आयोजित किया गया है। इसको स्टार्ट कब किया गया था? 1982 में इसको स्टार्ट किया गया था। और यहाँ पर ही राम क्रूज स्टार्ट किया गया है। देखिए जो सरयू नदी है, इसी सरयू नदी पर रामायण क्रूज है वो स्टार्ट किया गया। ये रामायण क्रूज है, ये काफ़ी ज़्यादा लग्जरी क्रूज देखने को मिलेगा। यानी कि देखिए फर्स्ट लग्जरी क्रूज सेवा यहाँ पर स्टार्ट की गई है अयोध्या के अंदर। और बाईस लाख बाईस लाख और तेईस हज़ार दीप हैं वो अयोध्या में जलाए गए थे राम की पौड़ी घाट पर। ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, आप लोग ध्यान रखिएगा। और इतने सारे दीपक एक साथ जलाए गए थे राम की पौड़ी घाट पर, तो ये गिनीज बुक में इसको रिकॉर्ड कर लिया गया है। तो गिनीज बुक में ये रिकॉर्ड हो चुका है, तो एक चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है। तो देखिए अयोध्या इस बार के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है आपके एग्ज़ाम के लिए। ओके, चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और न्यूज़ में। तो देखिए ये पूरा का पूरा क्या हो गया, एक मंडल हो गया। अब इस मंडल में और तो कोई न्यूज़ रही नहीं। अब देखिए ऊपर एक मंडल है, इस मंडल के बारे में भी हम लोग देख लेते हैं जो देवी पाटन के अंतर्गत आता है। इसमें देखिए बलरामपुर है। बलरामपुर भी इस बार के लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि बलरामपुर के अंदर एक आदिवासी संग्रहालय स्थापित किया गया है। पहला आदिवासी संग्रहालय कहाँ स्थापित किया गया है? बलरामपुर। पहला आदिवासी संग्रहालय बलरामपुर में स्थापित किया गया है। ये थारू जनजाति से संबंधित है। जो यहाँ पर देखिए किसकी यहाँ पर जो संस्कृति है, भाषाएँ हैं और विभिन्न प्रकार की इनकी परंपराएँ हैं इस संग्रहालय में संरक्षित की जाएंगी। वो किस जनजाति की है? थारू जनजाति की हैं। तो देखिए ये लगभग में साढ़े पाँच एकड़ में इसको बनाया जा रहा है। कहाँ पर देखने को मिलेगा? ये बलरामपुर में एक गांव है इमिलिया कोडर गांव। अब देखिए इमिलिया कोडर गांव में ही क्यों बनाया जा रहा है? तो इमिलिया कोडर गांव है, यहाँ पर ही थारू जनजाति के लोग सबसे ज़्यादा रहते हैं, मतलब इस गांव के अंदर। इसी वजह से इसी गांव के अंदर ये संग्रहालय बनाया जा रहा है और ये पहला आदिवासी संग्रहालय है। तो अब देखिए यहाँ पर और तो कोई न्यूज़ में नहीं है, तो इस वजह से चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट देख लेते हैं। तो इधर आपको देखने को मिलेगा गोरखपुर। गोरखपुर भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो गोरखपुर की अगर हम लोग बात करें इधर तो यहाँ पर एक लेक क्वीन क्रूज स्टार्ट किया गया। देखिए लेक जो लेक क्वीन क्रूज है इसको स्टार्ट किया गया है कहाँ पर? तो गोरखपुर में जो रामगढ़ ताल है, रामगढ़ ताल में इस सर्विस को स्टार्ट किया गया है और योगी जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। 15 दिसंबर 2023 को इसका इसका उद्घाटन किया गया था। ये जो क्रूज है, एक सॉरी ये क्या हो गया, ओके, देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर जो एक क्रूज है ना, ये काफ़ी ज़्यादा लग्जरी है और साथ में एक क्रूज है ये दो मंजिला है, मतलब इसमें दो स्टोरीज देखने को मिलेंगी, दो मंजिला क्रूज देखने को मिलेगा, जा करके आप आनंद ले सकते हैं। यहाँ पर सारी सेवाएं उपलब्ध कराई जाती हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर एक महाविद्यालय भी स्थापित किया जा रहा है जो पशु चिकित्सा विज्ञान महाविद्यालय है, उस वो भी यहाँ पर स्थापित किया जाएगा गोरखपुर के अंदर। और गोरखपुर के अंदर ही रेशम कृषि मेला है वो आयोजित किया गया है। अब देखिए रेशम कृषि मेला है वो आयोजित किया गया क्योंकि गोरखपुर रीजन में रेशम का उत्पादन बहुत ज़्यादा किया जाता है। देखिए इसे कब आयोजित किया गया था, तीस मार्च तीस मार्च को इसको स्टार्ट किया गया था योगी जी के द्वारा। इसका उद्देश्य क्या है, गोरखपुर में जो रेशम कृषि मेला आयोजित किया गया इसका उद्देश्य है कि देखिए ये पूरे गोरख, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ गोरखपुर की बात नहीं की जा रही है, ये पूरे गोरखपुर मंडल की बात की जा रही है। गोरखपुर मंडल के अंदर लगभग में साठ टन रेशम का उत्पादन होता है। इसका लक्ष्य है, इस मेला मेले का आयोजित करने का लक्ष्य है कि भाई इस उत्पादन को और ज़्यादा बढ़ाया जाए, यानी कि साठ टन से बढ़ा करके इसे छह सौ टन करना इसका उद्देश्य है। अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश में विभिन्न प्रकार के रेशम का उत्पादन किया जाता है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर विशेष तौर पर तीन प्रकार के रेशम का उत्पादन किया जाता है। जैसे गोरखपुर में सैतूत पर आधारित जो रेशम होता है, जैसे सैतूत की पत्तियों पर जो रेशम के लार्वे होते हैं उनके लिए रखा जाता है, फिर वो बनाते हैं इस रेशम के लिए। इसी तरह से कानपुर में एरिया आधारित है, सोनभद्र में आपको टसर आधारित देखने को मिलेगा। तो ये तीन प्रकार के आपको तीन प्रकार के आपको रेशम देखने को मिलेंगे जो उत्तर प्रदेश में होते हैं। तो इसको भी आप लोगों को ध्यान रख लेना है। अब देखिए ये पूरा का पूरा मंडल है वो आप लोगों का कवर हो गया। अब हम लोग चलते हैं आजमगढ़ के इधर, हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। हम देखिए जो बलिया मऊ <coughs> सॉरी बलिया मऊ और आजमगढ़ है, इसके बारे में देख लेते हैं। तो आजमगढ़ है वो थोड़ा सा न्यूज़ में है क्योंकि देखिए यहाँ पर हरिहरपुर एक संगीत विश्वविद्यालय स्थापित किया जा रहा है। हरिहरपुर संग, संगीत विश्वविद्यालय है, ये अमित शाह जी ने इसका शिलान्यास किया है। और इसमें देखिए जो हरिहरपुर जो घराना है ना, इसमें बहुत सारे घराने आते हैं, जैसे कि चिन्नू लाल मिश्र आते हैं, अंबिका मिश्र आते हैं, मनोज कुमार मिश्र हैं, वो इसमें विभिन्न घराने इसमें शामिल देखने को मिलेंगे। ये संगीत को संरक्षित करेगा तो इस वजह से महत्वपूर्ण हो जाता है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब चलिए हम लोग देखते हैं यहाँ पर बनारस मंडल के बारे में देख लेते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। और बनारस से निश्चित तौर पर देखिए क्वेश्चन आने वाला है आप लोगों को। चलिए हम लोग बनारस की बात करते हैं। देखिए बनारस के अंदर यहाँ पर काशी तमिल संगम है वो इस, हुआ था यहाँ पर, और इसका सेकंड संस्करण है वो मतलब सेकंड संस्करण है वो यहाँ पर आयोजित किया गया था। सत्रह से तीस दिसंबर के बीच में आयोजित किया गया था काशी तमिल संगम। देखिए ये पीएम के द्वारा नमो घाट पर इसका उद्घाटन किया गया और इसी संगम के अंतर्गत जो ये आयोजित किया गया था यहाँ पर ही अनुवाद जारी किया गया है आपको देखने को मिलेगा। और जो ट्रेन है उसको हरी झंडी, जो ट्रेन ना उसको हरी झंडी भी इसी दौरान प्रधानमंत्री ने दिखाई थी। और ये जो ट्रेन है ये कन्याकुमारी से वाराणसी और तमिल संगम इस ट्रेन का नाम है। क्रियान्वयन की बात करें तो देखिए इस जो काशी तमिल संगम है इसका क्रियान्वयन बी एच यू और आई I T Madras के द्वारा किया जा रहा है। ये चीज़ आप लोग ध्यान रख सकते हैं। इसी तरह से स्वर्वेद महामंदिर का उद्घाटन है वो भी पीएम के द्वारा किया गया है। यहाँ पर सात, आ, सात मंजिला ये जो मंदिर महामंदिर है वो बनाया जा रहा है। लगभग में 180 फीट का ये मंदिर देखने को मिलेगा जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री के द्वारा किया गया है। यहाँ पर देखिए जो संगमरमर की दीवारें हैं इन पर लगभग में 4000 दोहे हैं वो लिखे हुए देखने को मिलेंगे। साथ में देखिए यहाँ पर जो ये मंदिर है ये जो किसको समर्पित है, ये जो मंदिर है वो महर्षि, महर्षि सदाफल देव हैं, उनकी शिक्षाएँ और जो उपदेश हैं उन्हीं पर आधारित ये मंदिर देखने को मिलेगा। और ये विश्व का ये जो मंदिर है ना, ये मंदिर विश्व का सबसे बड़ा ध्यान केंद्र देखने को मिलेगा। सबसे बड़ा क्या है, ध्यान केंद्र है विश्व का, इस वजह से महत्वपूर्ण हो जाता है। अब देखिए बनारस की बहुत सारी न्यूज़ हैं लेकिन यहाँ पर आ नहीं पाई थी, जगह छोटी थी, इस वजह से मैंने साइड से लिख दी है। ये भी क्या है बनारस की ही न्यूज़ है लेकिन मैंने अलग से लिख दी है क्योंकि वहाँ पर नहीं आ पा रही थी। देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर जो प्रधानमंत्री हैं इन्होंने 16 अटल आवासीय विद्यालय भी यहाँ पर स्टार्ट किए हैं। इसी दौरान लगभग में इनकी जो लागत है वो 1115 करोड़ के करीब में इनकी लागत देखने को मिलेगी। लगभग में 16 अटल आवासीय विश्वविद्यालय यहाँ पर ओपन किए जा रहे हैं। साथ में देखिए बनारस के अंदर ही अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाया जा रहा है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, आप लोग ध्यान रखिएगा। पीएम ने इसको भी स्टार्ट कर दिया है। 450 करोड़ रुपए, 450 करोड़ रुपए की लागत से इसको 30 एकड़ में लगभग में बनाया जा रहा है। कहाँ पर बनाया जा रहा है? बनारस में। लेकिन बनारस में कहाँ पर? तो राजा तालाब जो गंजरी में है यहाँ पर इसको बनाया जा रहा है। ध्यान रखना है इसको, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। साथ में इसकी जो कैपेसिटी है लगभग में तीस हज़ार दर्शक की कैपेसिटी है इसकी। और जो ये क्रिकेट स्टेडियम जो बनाया जा रहा है इसकी एक बहुत विशेष बात है, जो ये क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा ना, ये भगवान शिव और काशी नगरी की इसमें झलक देखने को मिलेगी, मतलब इस आधार पर इसको डिज़ाइन किया जाएगा। ओके, साथ में देखिए यहाँ पर पुष्करालु उत्सव भी यहाँ पर बनाया जा रहा है। यहाँ पर तेलुगु भाषी लोगों का बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध ये उत्सव त्यौहार आपको देखने को मिलेगा। और इस त्यौहार के अंदर, उत्सव के अंदर लगभग में बारह जो पवित्र नदियाँ हैं उनकी पूजा की जाती है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ये भी बनारस में आयोजित किया गया है। साथ में अंतर्राष्ट्रीय मंदिर कन्वेंशन और एक्सपो 2023 है वो भी बनारस में आयोजित किया गया है। बनारस में इसको आयोजित किया गया है। कब आयोजित किया गया है? 22 से 24 जुलाई 2023 को इसको आयोजित किया गया है। इसके अलावा वन वर्ल्ड टीबी समिट आयोजित किया गया। जो टीबी वो वाला टीबी नहीं जो आप लोग देखते हैं, टीबी क्या है, रोग वाला जो टीबी है उसकी बात कर रहे हैं। तो वन वर्ल्ड टीबी समिट है वो पीएम के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। कब? चौबीस मार्च 2023 को इसका उद्घाटन किया गया है। कहाँ? बनारस के अंदर किया गया है। देखिए जो विश्व टीबी दिवस है ना, इस बार इस इस बार के जो विश्व टीबी दिवस है इसका थीम क्या है? तो इसका थीम है yes we can end TB, यानी कि हम क्या कर सकते हैं, टीबी का अंत कर सकते हैं। टीबी क्या है, जो रोग है टीबी, ओके, जो ट्यूबरक्लोसिस आप लोगों को देखने को मिलेगा। टीबी की अगर हम बात करें, अगर हम टीबी की बात करें, जो टीबी की बात करें तो टीबी मुक्त पंचायत पहल भी यहाँ पर स्टार्ट की गई है, ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है, ओके। अगर हम लोग यहाँ पर बात करें कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम की बात करें 2022 है, वो भी बनारस में आयोजित की गई है। आयोजन है वो 25 मई से 25 मई से तेईस तीन जून के बीच में इसको आयोजित किया जा रहा है। 25 मई से 3 जून के बीच में इसको आयोजित किया जा रहा है और इसका थर्ड संस्करण, थर्ड एडिशन देखने को मिलेगा। उत्तर प्रदेश में फर्स्ट टाइम आयोजित किया गया है। चार जिलों के अंदर इसको आयोजित किया गया है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम को। कहाँ कहाँ? लखनऊ में, बनारस में, गोरखपुर में और गौतम बुद्ध नगर में, ओके। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है आपके एग्जाम के लिए। साथ में गणतंत्र दिवस 2023 की जो झांकी है वो भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखिए यहाँ पर फर्स्ट नंबर किसको मिला है, तो फर्स्ट नंबर मिला है एक ज़िला और एक उत्पाद, एक ज़िला और एक उत्पाद और काशी विश्वनाथ धाम पर आधारित जो झांकी थी इसको फर्स्ट स्थान मिला है, इस झांकी के लिए फर्स्ट स्थान मिला है। और थर्ड स्थान है वो अयोध्या जो दीपों पर आधारित झांकी थी उसको थर्ड स्थान मिला है। तो आपको ध्यान रखना है, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है ये चीज़। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। तो बनारस से संबंधित ये बहुत सारी न्यूज़ थी जो हम लोग यहाँ पर देख ली हैं। अब मैं एक बार देख लेता हूँ कि कोई रह तो नहीं गया है। चलिए हम लोग सब कुछ देख लिए यहाँ पर पूरा का पूरा करंट अफेयर। देखिए मैंने इतनी आसानी से आप लोगों के लिए पढ़ा दिया, इस चीज़ को आप लोग एक दो बार देख लीजिएगा। और हम लोग थोड़ी सी न्यूज़ और भी देख लेते हैं। वैसे देखिए मैं आपको इसमें और भी ऐड करके देने वाला हूँ, मैं कुछ चीज़ें इसमें ऐड करके देने वाला हूँ, वो आप लोग लास्ट टाइम जब दो से तीन दिन का समय मिले तो पाँच दस मिनट सिर्फ लगेगा, आप लोग एक दो बार उसको देख लीजिएगा तभी आप लोग कर पाएंगे। मैं उसे अभी आपको पढ़ा भी दूंगा फिर भी आप उसको भूल जाने वाले हैं। तो वो बहुत सारे नाम हैं उसमें, वो नाम आपको सिर्फ ध्यान रखने पड़ेंगे। देखिए अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण बिल इस बार पेश किया गया है, मतलब 2023 देखने को मिलेगा। इसका उद्देश्य है कि अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का गठन करना। अगर हम उत्तर प्रदेश में बात करें तो उत्तर प्रदेश में लगभग में ग्यारह राष्ट्रीय जलमार्ग हैं उपस्थित देखने को मिलेंगे। तो देखिए हम इनका अनुकूलतम उपयोग कैसे कर सकते हैं, तो इनका अनुकूलतम उपयोग करने के लिए एक प्राधिकरण का गठन किया जा रहा है। साथ में देखिए सौम्या माथुर है, काफ़ी ज़्यादा इस बार के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि सौम्या माथुर है ना, ये पूर्वोत्तर रेलवे है, ये पूर्वोत्तर रेलवे जोन में महाप्रबंधक बनी है। तो महाप्रबंधक बनने वाली ये ऐसी पहली महिला है पूर्वोत्तर रेलवे की। तो पूर्वोत्तर रेलवे की पहली महाप्रबंधक महिला कौन है? सौम्या माथुर इस बार के लिए है। अच्छा, इसका मुख्यालय पूर्वोत्तर रेलवे का जो मुख्यालय वो कहाँ है? वो गोरखपुर में आपको देखने को मिलेगा। वहीं देखिए इसी तरह से और ये यूपी और ब्राज़ील है ना, ये दोनों मिल करके एक समझौता किए हैं जिससे दुधारू पशु हैं इनके पोषण और प्रजनन में कैसे उच्च तकनीक का उपयोग किया जा सकता है। इसमें देखिए इस तरह से आनंदा डेयरी है वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो आप लोग ये थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं। साथ में विजयपुर औरैया फूलपुर पाइपलाइन परियोजना भी चलाई जा रही है, पीएम ने इसका लोकार्पण भी कर दिया है। और यहाँ पर तीन सौ बावन किलोमीटर ये लंबी पाइपलाइन देखने को मिलेगी, लगभग में सत्रह सौ पचास करोड़ रुपए इसमें खर्च होने वाला है। ये जो पाइपलाइन है इसमें आप लोग याद रख लीजिएगा, हो सकता है आप लोगों से पूछे जा सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर विजयपुर दे देगा, फूलपुर दे देगा और बीच में पूछ लेगा आपसे कि यहाँ पर क्या है, या फिर किसी भी तरह से वो पूछ सकता है। तो ये चीज़ें हैं। अब मैं इसमें देखिए कुछ चीज़ें और ऐड करके नीचे दे दूंगा, वो कब पढ़नी है, जब लास्ट टाइम आप लोगों को पढ़ना है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो आप लोग इसको लाइक कर सकते हैं और हमारे पेड ग्रुप से जुड़ सकते हैं। मैं देखिए इस तरह से आप लोगों के लिए जिस तरह से एक मैंने आपको पढ़ा है, इसी तरह से हम आप, आपको पेड ग्रुप में बहुत सारा कंटेंट प्रोवाइड कराते हैं, बहुत सारा सपोर्ट प्रोवाइड कराते हैं और ये बहुत ज़्यादा प्रीमियम क्लासेस होती हैं, बहुत ज़्यादा हमारी टीम के द्वारा बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं आप लोगों के लिए। तो एक जुलाई से 2025 के लिए मेंटरशिप प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है और PCS की क्लासेस भी अगर आप लोगों की डिमांड रहती है, नीड रहती है, तो हम PCS की क्लासेस भी स्टार्ट करा देंगे। और जो मेंटरशिप प्रोग्राम ज्वाइन करेगा उसके लिए एक्स्ट्रा जितनी भी फीस रहेगी, छूट देने के बाद जो फीस रहती है उसमें भी 50% का हम डिस्काउंट मेंटरशिप ग्रुप वाले मेंबर्स के लिए उपलब्ध कराएंगे। वो पर्सनली आप लोगों के लिए कोड शेयर कर दिया जाएगा, हमारी ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा, club ias aspirant. देखिए जो पुरानी ऐप है वो आप लोग मत इंस्टॉल करिएगा, नई वाली ऐप है वो इंस्टॉल कर लीजिएगा, मैं उसका भी लिंक आप लोगों के लिए दे दूंगा। तो PCS की क्लासेस चलेंगे तो वो अब नई वाली ऐप पर चलने वाली है। ओके, तो चलिए हम लोग इस क्लास को यहाँ पर ही फिनिश करते हैं। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया, अच्छा लगा तो अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं। यूपी का कोई भी एग्ज़ाम हो उसके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है।